नमस्कार दोस्तों, मैं प्राध्यापक डॉक्टर संदीप गौते आप सबका मेरा YouTube channel English Guru for All में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो लेसन में हम Appro JRD ये जो article है जो Sudha Murthy जी ने लिखा है उसके बारे में हम डिस्कशन करने वाले हैं। बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में ये जो पर्टिकुलर article है ये प्रिस्क्राइब किया गया है और हमें देखना है एग्जैक्टली इस article में Sudha Murthy जी ने क्या लिखा है, क्या कहा है। बिफोर स्टार्टिंग this article हम Sudha Murthy जी के बारे में जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो थोड़ा डिस्कस करेंगे और उसके बाद में Appro JRD article जो है वो एक्चुअल हम डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं uh, Sudha Murthy जी के बारे में यहाँ पे जो दिया है, देखिए अबाउट the author, वो हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। तो आपको ध्यान देना है, अच्छे से समझ के लेना है और एग्ज़ाम में आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट ऐसा article है। देखते हैं अभी ऑथर के बारे में यहाँ पे क्या दिया है। ऑथर मतलब Sudha Murthy. Sudha Murthy जी का जो जन्म है दोस्तों, I am using the pen over here to to underline the most important points over here. Sudha Murthy ji का जन्म 1950 में हुआ है और वो एक इंडियन टेक्नोलॉजिस्ट है और फिलैंथ्रोपिस्ट एज वेल एज वो एक राइटर भी है। तो यहाँ पे हमें समझ के लेना है, एक वर्सेटाइल ऐसी पर्सनालिटी Sudha Murthy जी की है। उनका जन्म जो है वो कर्नाटका में हुआ था और यहाँ पे एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ ऐसी है, यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स को फिलैंथ्रोपिस्ट का मीनिंग पता नहीं होगा, यहाँ पे समझ के लेना है कि दूसरों का दुख दूर करने के लिए जो व्यक्ति काम करता है उसे हम फिलैंथ्रोपिस्ट भी कहते हैं। राइटर you know that. और जैसे कि मैंने आपको बोला है कि उनका जन्म कर्नाटका में हुआ था। उन्होंने क्या स्टडी किया है, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग उन्होंने कंप्लीट किया है। तो वो कहाँ से किया है, यहाँ पे इंस्टीट्यूट का नाम दिया है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस से उन्होंने कंप्लीट किया था। And the most important thing यहाँ पे क्या है, तो वो एकेडमिकली बहुत ही ब्रिलियंट ऐसे स्टूडेंट थी। Sudha Murthy जी ब्रिलियंट ऐसे स्टूडेंट थी। और the most important ये कहाँ से हमें समझ में आता है, यहाँ से देखिए, उन्होंने she was the gold medalist, वो गोल्ड मेडलिस्ट थी, उनको गोल्ड मेडल्स मिले थे बोथ लेवल्स पे, उनके under graduate level as well as post graduate level पे उन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किए थे। और उनका जो पहला जॉब था दोस्तों, जो करियर का था, उन्होंने स्टार्ट किया था टेलको कंपनी के साथ, एक फेमस ऐसी कंपनीज है, one of the famous companies है। एंड उन्होंने 1981 में, अभी ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, उन्होंने करियर भले ही टेलको के साथ शुरू किया हो, लेकिन उससे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे हमें यहाँ पे पॉइंट आउट करना चाहता हूँ मैं, जैसे कि उन्होंने 1981 में खुद की जो कंपनी फाउंडेड इन्फोसिस, इन्फोसिस नाम की जो कंपनी, आज सबको पता है कि इन्फोसिस IT sector में एक ऐसी वो कंपनी है कि जो इंटरनेशनल लेवल पे काम करती है और उनके हस्बैंड के साथ उन्होंने वो स्टार्ट की थी। So she was one of them, you can say one of the founding members of the Infosys. So Narayan Murthy और Sudha Murthy और उनके साथ उनके जो बाकी कॉलीग्स थे उन्होंने ये कंपनी स्टार्ट की थी। और अभी इन्फोसिस के बारे में अगर आपको जानना चाहते हैं तो it is the information is available on internet also and easily you can find out regarding that. और इन्फोसिस जब ये आर्टिकल लिखा गया था तब the second largest IT services company थी इंडिया की और is and it is a household name also. In 1996 हमें और दूसरा भी ये समझ के लेना है, जैसे कि उन्होंने करियर टेलको के साथ शुरू किया, उसके बाद में 1981 में उन्होंने उनके हस्बैंड के साथ, मतलब वो जो उनकी टीम थी, उन्होंने एक कंपनी स्टार्ट की इन्फोसिस। तो उनकी जो खुद की कंपनी है यहाँ पे उन्होंने स्टार्ट की है। और उसके बाद में इन 1996 हमें यहाँ समझ के लेना है कि उन्होंने एक इन्फोसिस फाउंडेशन करके एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन का शुरुआत की। इसका मतलब ये एनजीओ है और वो एनजीओ का फोकस है, यहाँ पे मैं अंडरलाइन करता हूँ दोस्तों, हेल्थ केयर पे, रूरल डेवलपमेंट और एजुकेशन एंड आर्ट, ये जो चार पॉइंट है दोस्तों, चार पॉइंट पे उनका ज़्यादा फोकस है एनजीओ का and she is contributing to the society with the help of this particular NGO. अभी उन्होंने जो उनका राइटिंग है जब वो स्टार्ट किया वो later years of her life और डॉक्यूमेंटिंग और वैरिड एक्सपीरियंसेस, उसमें उन्होंने क्या लिखा है, क्या लिखा है कि जो वैरिड एक्सपीरियंस है उनके जो अलग-अलग अनुभव उनको जो आए हैं as a woman in then nascent IT industry. Nascent means जिसे हम कहते हैं कि newly born, it was new even in India. जब उन्होंने ये आईटी इंडस्ट्री स्टार्ट की थी इन्फोसिस, तब वो न्यू थी, जब नई थी तब उन्होंने कौन से एज अ वुमन उन्होंने कौन से एक्सपीरियंसेस तब लिए हैं और उन्होंने कौन से you can say what situations को फेस किया है वो भी उन्होंने डिस्क्राइब किया है उनके राइटिंग थ्रू। और the most important in social work as a teacher also, यहाँ पे उन्होंने क्या क्या है, एक तो नेशनल आईटी इंडस्ट्री में एज अ वुमन उनके एक्सपीरियंसेस क्या थे, उसके बाद में सोशल वर्क के बारे में एक्सपीरियंसेस उन्होंने लिखे उनके writing through, and as a teacher even she wrote so many experiences over there. So यहाँ पे the most important part is what, Sudha Murthy ji एक प्रोलिफिक राइटर, राइटर है और जो दोनों भी लैंग्वेजेस में लिखती है, कन्नड़ा और इंग्लिश।
सो यहाँ पे हमें यहाँ पे समझ में लेना है कि Sudha Murthy जी एक वर्सटाइल ऐसी पर्सनालिटी है और उन्होंने यहाँ पे हमें यहाँ पे उनकी बेसिक इन्फॉर्मेशन हमने यहाँ पे डिस्कस की है। और दोस्तों आपको समझ में लेना है कि उन्होंने यहाँ पे क्या-क्या किया है, उनका एजुकेशन का क्या था, उनका जो करियर कहाँ से स्टार्ट हुआ, उसके बाद इन्फोसिस क्या है, उसके बाद उन्होंने जो एनजीओ स्टार्ट की वो यहाँ पे आपको देखना है। उसका जो फोकस है वो एनजीओ का वो है health care, rural development, education and art. और उन्होंने जो एक्सपीरियंसेस लेटर लाइफ में Sudha Murthy जी ने राइटिंग जो किया है उसमें उन्होंने क्या-क्या लिखा है, तो हम यहाँ पे देख, हम यहाँ पे देखते हैं अभी दोस्तों। एंड हैज़ पब्लिश नॉवेल्स, उन्होंने नॉवेल्स पब्लिश किए, शॉर्ट स्टोरी कलेक्शंस है, एसेज है और उनके ट्रैवल लॉग्स भी है। ट्रैवल लॉग्स मतलब जो ट्रैवलिंग करते हुए उन्होंने जो एक्सपीरियंस लिए, एक्सपीरियंसेस लिए उसका डिस्क्रिप्शन, उसे हम ट्रैवल लॉग्स कहते हैं। दोस्तों I am sure that अभी तक हमने जो डिस्कस किया है यहाँ से यहाँ तक आपके समझ में आया होगा। अभी आगे देखते हैं दोस्तों Sudha Murthy जी के बारे में, उन्होंने और कौन से, अ, यहाँ पे the most important, uh, जो उनके राइटिंग्स है यहाँ पे हम देखते हैं। तो जैसे मैंने अभी तक आपको बोला है कि she is a prolific writer in both Kannada and English and she has published novels, short story, uh, collections, essays and travelogues. और उन्होंने besides, in addition to this, besides columns in newspaper उन्होंने लिखे हैं। अभी उनके जो वेल नोन वर्क्स है वो कौन से यहाँ पे देखते हैं। How I taught my grandmother to read and other stories, ये एक बुक है, how I taught my grandmother to read and other stories. दूसरा जो है the old man and his God, discovering the spirit of India. Third जो यहाँ पे है दोस्तों ये है the magic drum and the magic drum and the what is given, it may be over favorite stories, uh, that is a little bit uh, you can say blurred over here. Then the day I stopped drinking milk, life stories from here and there, and grandma's bag of stories. तो दोस्तों हमें यहाँ पे ध्यान में लेना है कि ये जो पूरे यहाँ पे राइटिंग्स के उनके टाइटल दिए हैं ये उनके बुक्स हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट ऐसे बुक्स हैं। तो अभी तक हमने ऑथर के बारे में यहाँ पे डिस्कशन किया दोस्तों। अभी शुरुआत करते हैं एक्चुअल आर्टिकल जो है हमें यहाँ पे स्टडी करना है वो है Appro JRD by Sudha Murthy. शुरुआत करते हैं अभी, ये जो टाइटल है दोस्तों हमने देखा है Appro JRD. तो शुरुआत करते हैं, समझ के लेते हैं यहाँ पे एग्जैक्टली क्या दिया है आर्टिकल में।
तो, अ, फर्स्ट पैराग्राफ है, there are two photograph, photographs that hang on my office wall. तो उन्होंने शुरुआत में ही कहा है कि मेरे ज-, मेरा जो ऑफिस है वहाँ पे दो ऐसे फोटोग्राफ्स हैं जो वॉल पे दिखते हैं, और जो कोई भी डायरेक्टली यहाँ पे I am going to explain the paragraphs without reading, so at the same time you have to read the paragraphs dear students. तो उन्होंने कहा है कि जब मैं, अ, मेरे ऑफिस में कभी भी एंट्री करती हूँ, मेरा जो शुरुआत होती है दिन की, तब उनका हर दिन का, और वो she is getting, uh, some kind of experiences, जैसे कि ये जो दो पिक्चर्स है या ये दो पिक्चर्स है टू ओल्ड पीपल, और उसमें से जो एक है, एक है a gentleman in a blue suit, एक जो जेंटलमैन है एक ब्लू सूट में है, and the other one is a black and white image of a man with dreamy eyes and white beard. जो दूसरा है उन्होंने यहाँ पे दिया, एक है ब्लू सूट में और दूसरा जो है black and white image of a man है। और ड्रीमी आईज, ड्रीमी मतलब यहाँ पे क्या है, विजनरी आईज जिसे हम कहते हैं, और वाइट उनकी बियर्ड है। तो ऐसे दो फोटोग्राफ्स हमें यहाँ पे उन्होंने बोला है फर्स्ट पैराग्राफ में, आपको समझ में लेना है कि एग्जैक्टली क्या कहा है उन्होंने। अभी जब कोई उन वहाँ पे उनको विजिट करता है Sudha Murthy जी को उनके ऑफिस में, तो there are so many people, they may be और they are asking her the questions like what कि people have asked me if the people in the photographs are related to me. तो लोग कहते हैं आपका और इनका रिलेशन क्या है। यहाँ पे हमें समझ के लेना है कि उन्होंने जो फोटोग्राफ्स लगाए, अभी तक हमें भी पता नहीं कि इन लोगों के फोटोग्राफ्स है, उन्होंने डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दिया है। और जब लोगों ने उनको पूछा कि do you have any relationship with this people, और उन्होंने कहा है कि is this black and white photo that of a Sufi saint और अ रिलीजियस गुरु। और कुछ लोग ऐसे भी कहते थे कि ये जो ब्लैक एंड वाइट फोटो है ये कोई सूफी सेंट है क्या, रिलीजियस गुरु है क्या। अभी देखिए <clears throat> Sudha Murthy जी के ऑफिस में दो फोटोग्राफ्स हैं, लोग उन्हें बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते थे रिलेटेड टू these photographs. अभी जनरली क्या होता है, हम हमारे जो रोल मॉडल्स होते हैं, अ, उनके फोटोज़ हमारे ऑफिस में रखते हैं। तो ये दोनों के जो फोटोज़ है दोस्तों, तो यहाँ पे किन, अ, किन लोगों के फोटोज़ थे ये उन्होंने यहाँ पे, अ, उन्होंने बाद में वो जो एक्सप्लेन किया है जिन लोगों ने उन्हें पूछा है, तो वो कहते हैं कि आई स्माइल एंड रिप्लाई, जब कोई ऐसा पूछता है, no nor are they related to me. और Sudha Murthy जी कहती है कि दोनों भी मेरे से रिलेट नहीं करते, लेकिन <clears throat> the most important thing यहाँ पे वो बोलते हैं कि these people made an impact on my life, I am grateful to them. हमें ये समझना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। Appro JRD जो पर्टिकुलर अभी हम, अ, आर्टिकल डिस्कस कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए these people made an impact on my life, I I am grateful to them.
अभी यहाँ पे देखना है हु आर दे. दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने जो हाईलाइट किया है ये हमें अभी पॉइंट आउट करना है कि एग्जैक्टली क्या है। सो हु आर दे, तो उनमें से ये दो लोगों की जो तस्वीरें आपने लगाई है वो कौन है फिर? तो the man in the blue suit is वो is that Bharat Ratan Ratan JRD Tata, और दूसरे जो है ये है the black and white photo is of Jamshedji Tata. अभी हमें समझ में आया कि ये जो दोनों फोटोज है, एक है भारत रत्न जेआरडी टाटा, ये जो वर्ड है ये यहाँ पे एक कंटिन्यू करना है दोस्तों, भारत रत्न जेआरडी टाटा का है, और दूसरा जो है वो है ब्लैक एंड वाइट में जो है वो है जमशेदजी टाटा। अभी हमें ये जो दो लोग हैं उनका Sudha Murthy जी के लाइफ पे क्या इम्पैक्ट है हमें यहाँ पे देखना है। बेसिकली हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं भारत रत्न जेआरडी टाटा और Sudha Murthy, इनका Sudha Murthy जी के लाइफ पे जो हमने अभी कहा है मैंने कि भारत रत्न जेआरडी टाटा का बहुत ऐसा इन्फ्लुएंस था और वो खुद Sudha Murthy जी ने हमें यहाँ पे कहा है। अभी देखते आगे क्या दिया है। But why do you have them in your office, you can call it gratitude. अभी ठीक है उन्होंने आपके लाइफ पे वो क्या कहते हैं कि इम्पैक्ट है, लेकिन आपके ऑफिस में उनके फोटो को फोटोग्राफ्स की हुए तो सिंपली है कि you can call it gratitude. Gratitude मतलब what does it mean? Thankfulness. Yes, जब भी कोई हमें मदद करता है, इन्फ्लुएंस रहता है, रोल मॉडल रहता है, उनका फ़ोटो हम हमारे ऑफिस में कहिए, घर में कहिए, हम रखते हैं तो उनकी वजह से हमें एक इंस्पिरेशन मिलता है। इसी प्रकार से भारत रत्न जेआरडी टाटा जो थे उनका जो इन्फ्लुएंस था Sudha Murthy जी के लाइफ पे वो बहुत बढ़िया, वो बहुत बड़ा था। अभी देखते हैं एग्जैक्टली उनके लाइफ के एक्सपीरियंसेस जेआरडी रतन जेआरडी टाटा के साथ क्या थे, अभी आगे डिस्कस करते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे दिया है then invariably I have to tell the person the following story. अभी देखिए दोस्तों, अभी तक हमने बैकग्राउंड यहाँ पे समझ के लिया है। कौन सा बैकग्राउंड समझ के लिया है कि कोई भी ऑफिस में आता है तो वहाँ पे देखता है दो फोटोग्राफ्स है Sudha Murthy जी के ऑफिस में, और टू ओल्ड पीपल के जो फोटोग्राफ्स है उन वहाँ पे एक जो जेंटलमैन है एक ब्लू सूट में है और दूसरा ब्लैक एंड वाइट इमेज है। तो कोई उनका जो you can say वहाँ पे जो आता है तो पीपल में आस कर और लोग उनसे पूछते हैं कि ठीक है ये जो दो फोटोग्राफ्स हैं ये किन लोगों के हैं, are they related to you. तब वो स्माइल करके उनको रिप्लाई देती है। और कुछ लोग ऐसे हैं कि वो कहते हैं कि कोई सेंट है क्या, रिलीजियस गुरु है क्या, लेकिन वो बाद में उनको बताती है कि एक जो फोटो है एक है भारत रत्न जेआरडी टाटा का और दूसरा जो है वो है जमशेदजी टाटा का।
तो वो क्यों है, अभी वो लाइफ का उनका एक्सपीरियंसेस क्या थे, हम यहाँ पे दोस्तों डिस्कस करेंगे। अ, आपको समझ में आता होगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, आप सबको अच्छे से ये समझ के लेना है दोस्तों। तो आगे देखते हैं अभी उनके एक्सपीरियंसेस क्या है, उनकी क्या स्टोरी एग्जैक्टली भारत रत्न जे आर डी टाटा और उनके एक्सपीरियंस क्या है उनके साथ। तो दोस्तों it was a long time ago, उन्होंने यहाँ पे अभी उनके खुद के एक्सपीरियंसेस बोले हैं। She was young, यहाँ पे देखिए she is telling the story. Sudha Murthy खुद ये, अ, हमें बोल रहे हैं कि क्या कहना चाहते हो कि when she was young, bright, bold and idealistic थे। कौन? Sudha Murthy जी। जब बोल्ड मतलब क्या है, directly she is going to say something to someone, and idealistic some उनके कुछ जो प्रिंसिपल्स थे। तो यहाँ पे उन्होंने जो खुद के बारे में यहाँ पे वो बोल रही है, और उनका द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है when she was in final year of her masters course. ये जो है हर मास्टर्स कोर्स का उनका जो फाइनल ईयर था computer science at Indian Institute of Science, जिसे हम ये आई I S C कहते हैं इन बैंगलोर में, then known as Tata Institute, तब उसे कहा जाता है टाटा इंस्टीट्यूट, और बैंगलोर में है। दोस्तों यहाँ, यहाँ पे हमें समझ के लेना है अभी शुरुआत कैसी होती है स्टोरी की। देखो Sudha Murthy जी फाइनल ईयर में थी मास्टर्स कोर्स के, उनके कंप्यूटर साइंस में वो मास्टर्स कोर्स कर रही थी, और इंस्टीट्यूट था इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, जो कि तब टाटा इंस्टीट्यूट के नाम से जाना जाता था। Life was full of fun and enjoy, you can say joy. So उनका जो लाइफ था बहुत ही, uh, fun, uh, she was enjoying too much, and, uh, at the same time उनका द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे दिया है, I did not know what helplessness और इनजस्टिस मीन्ट। अभी यहाँ पे देखिए उनको ये दो चीज़ें पता नहीं थी, एक थी हेल्पलेसनेस और दूसरी थी इनजस्टिस, जिसे हम अन्याय कहते हैं। अभी आप सोचते होंगे कि अन्याय क्या हुआ है उनके ऊपर, वैसा यहाँ पे अन्याय का मतलब उनका कहने का है, आगे जो दिया है दोस्तों हम उसमें से समझ में आता है। And she is, she did not know because उनका जो लाइफ था वो बहुत एंजॉय, वो बहुत एंजॉय करते थे, it was full of fun. अभी उन्होंने, उनको ये दो टर्म पता नहीं थी कि इनजस्टिस क्या है और हेल्पलेसनेस क्या होता है। तो यहाँ से उनका कनेक्शन और जे आर डी टाटा जी का जो कनेक्शन है, क-, उनका जो क्या है उसे हम बोलते हैं कि एक्सपीरियंस क्या है, यहाँ पे हम समझ के लेंगे। It was probably the April 1974, उन्होंने अभी यहाँ पे बोला है कि 1974 में, अ, बैंगलोर में it was warm and red gulmohars were blooming at the I I S C campus. और जो गुलमोहर के जो, अ, फ्लावर्स हैं, गुलमोहर के जो ट्री है उनके जो फ्लावर्स है, they are blooming, they were blooming. और उन्होंने कहा है कि she was only the girl in her what post graduate department and staying where she was, और वो वहाँ कहाँ पे रहती थी, लेडीज हॉस्टल में। और वहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अदर गर्ल्स वर परसुइंग, वो अकेली लड़की थी जो पोस्ट ग्रेजुएट डिपार्टमेंट थी और बाकी जो लड़कियाँ थी वो research in different department of science में वो काम करती थी। और the most important is what, उनका क्या ख्वाब था, उनका क्या ड्रीम था। I was looking forward to going abroad to complete a doctorate in computer science. उन्हें कंप्लीट करना था doctorate science in computer, doctorate, doctorate in computer science उनको कंप्लीट करना था अब्रॉड से, बाहर की कोई यूनिवर्सिटी से। So I had been offered scholarships from universities in US. I had not thought of taking up a job in India. तो उन्हें यहाँ पे उन्होंने दिया है कि उनको स्कॉलरशिप भी ऑफर किया गया था बहुत सारे यूनिवर्सिटीज से, यूएस के, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। और यहाँ पे उन्होंने लिखा है कि मुझे I had not thought even, उन्होंने सोचा भी नहीं था कि उन्हें इंडिया में जॉब करना है करके। So that was her dream initially. So one day, एक दिन क्या हुआ, while on the way to her hostel, जब वो वापस जा रही थी लेक्चर हॉल से, लेक्चर हॉल कॉम्प्लेक्स से, तो उन्होंने एक एडवर्टाइजमेंट उनके नोटिस बोर्ड पे देखा और एडवर्टाइजमेंट एक स्टैंडर्ड जॉब रिक्वायरमेंट का था और फेमस ऑटोमोबाइल कंपनी जी, कंपनी थी Telco, now Tata Motors, Telco company का था। और वहाँ पे क्या लिखा था देखिए, और कम वहाँ पे लिखा था it it stated that the company required young bright engineers, hard working and with an excellent academic background. ठीक है, यहाँ तक उनको ठीक है, नो प्रॉब्लम, जॉब एडवर्टाइजमेंट है और हमें वहाँ पे अप्लाई करना है। लेकिन Sudha Murthy जी को अभी यहाँ पे उन्होंने जो ऊपर कहा था दोस्तों, आ, मैं थोड़ा हाईलाइट करता हूँ दो words, helplessness and second one is injustice. अभी यहाँ पे उनको दिखाई देता है, आप बोलेंगे यहाँ पे क्या है, तो अच्छी खासी वैकेंसी निकली है sir, she could even apply there. लेकिन देखिए इनजस्टिस उन्होंने किस चीज़ से कहा है, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट लाइन थी वो पर्टिकुलर एडवर्टाइजमेंट में, वो थी at the bottom was a small line. What was that small line? Lady candidates need not apply. दोस्तों यहाँ से शुरुआत होती है टाटा मोटर्स का जो है, तब एक वैकेंसी पोजीशन निकला था जिसे टेलको कंपनी कहते हैं। तो यहाँ पे था lady candidates need not apply, and it really hurt Sudha Murthy. बहुत दुख हुआ उन्होंने। देखिए सेकंड लाइन में दिखाई देता है यहाँ पे, I read it and was very upset, क्योंकि उन्होंने for the first time in my life I was up, I was up against gender discrimination. देखिए उन्होंने डायरेक्ट कहाँ पे gender discrimination. So there should not be any difference between you can say what males and females. ये जो डिस्क्रिमिनेशन है, जो, जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है, यहाँ पे नहीं होना चाहिए, उनको ऐसे लगा। और that is why she was so angry.
एडवर्टाइजमेंट देखा था उन्होंने, एडवर्टाइजमेंट देख के उनको बहुत ही she became too much angry. और उन्होंने क्या किया देखो, though I was not keen on taking up a job, उनको जॉब नहीं करना था, that was not the need actually. और उन्होंने she saw that challenge and उन्होंने कहा कि I had done extremely well in academics, better than most of my male peers. Little did I know then that in real life academic excellence is not enough to be successful. अभी उन्होंने कहा है कि एकेडमिक्स में बहुत अच्छा मेरा परफॉर्मेंस है, इवन मेरे जो कलीग है उनसे अच्छा मेरा परफॉर्मेंस है, स्टिल एडवर्टाइजमेंट में अगर ऐसे लाइंस आते हैं lady candidates need not apply, then this is nothing but the injustice, right. और उन्होंने यहाँ पे लिखा है कि रियल लाइफ में कुछ अलग ही दिखाए, अलग ही हमें रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो उन्होंने क्या किया देखो, ये पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। After reading the notice and she is saying that she went fuming to her room. Fuming means मतलब क्या है, she was too much angry और वैसे वो रूम में चले गए और उन्होंने डिसाइड किया कि मैं अभी इन्फॉर्म करने वाली हूँ ये top most person in the Telco's management about injustice the company was what is that perpetrating. जो कंपनी इनजस्टिस हम लोगों के साथ कर रही है, हम लोगों के मतलब I am talking about what, ladies candidates. तो यहाँ पे जो है ये इनजस्टिस है। तो उन्होंने क्या किया, वो टेंशन में एक she got a post card and started to write, but there was a problem even. क्या प्रॉब्लम था, उन्होंने पोस्ट कार्ड लाया, लिखना चालू किया और उन्हें ये भी पता नहीं था कि तब I did not know even who headed Telco, Telco का हेड कौन है अभी। तो ये उन्होंने I thought it must be one of the Tatas, उन्होंने पता था कि आ, कोई टाटा में से एक तो भी कोई होगा। और I knew J R D Tata was the head of the Tata group. तो उन्होंने ये पता था उन्हें, उन्होंने जे आर डी टाटा ये जो है टाटा ग्रुप के हेड है। अभी यहाँ पे देखो कनेक्शन कैसा हो गया है दोस्तों। She started writing this particular post card और उन्होंने कहा I had seen his pictures in newspapers only. उन्होंने खाली उनके पिक्चर्स देखे थे न्यूज़पेपर्स के। और तब जब ये लेटर उन्होंने लिखना चालू किया, actually Sumant Moolgaokar was the company chairman then. तब कौन था, सुमंत मुलगांवकर जी जो थे उस कंपनी के चेयरमैन थे और वो कंपनी का जो पूरा एडमिनिस्ट्रेशन है वो देखते थे। अभी हमें दोस्तों यहाँ पे लिंक लगी है, उन्होंने क्या कहा है तो आगे देखते हैं एग्जैक्टली आगे उन्होंने क्या लिखा। <clears throat> तो पोस्ट कार्ड में उन्होंने लिखा है दोस्तों, I took the card, address it to JRD and started writing. और उन्होंने शुरुआत किया जो मैंने इटैलिक्स में यहाँ पे लिया है दोस्तों।
Uh, the great Tatas have always been pioneers. So yes, we know the contribution of Tata Group in the development of the industry even in India or all over the world. हमें पता है, still they are contributing a lot to the society as well as the Indian industry today also. और उन्होंने कहा कि they are the people who started the basic infrastructure industries in India such as iron and steel. उनके बारे में उन्होंने पहले लिखा है कि टाटा इंडस्ट्रीज क्या कर रही है, and chemicals, textiles and locomotives also. They have cared for higher education in India since 1900 also. उन 1900 से उन्होंने एजुकेशन इन इंडिया के बारे में भी बहुत सारा काम किया है। And they were responsible for establishment of Indian Institute of Science also. जो है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जहाँ पे उनका एजुकेशन चालू था वो भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि उन्होंने स्टार्ट किया था वो टाटा ग्रुप ने। Fortunately, I study there, but I am surprised how a company such as Telco is discriminating on the basis of gender. उन्होंने पूरा लिखा लेकिन फाइनल जो सेंटेंस है दोस्तों ये देखिए, but I am surprised how a company such as Telco is discriminating on the basis of gender. On the basis of gender कैसे ये इतनी फेमस कंपनी डिस्क्रिमिनेट कर सकती है? ये जो है दिस इज एब्सोल्युटली रॉन्ग। और उन्होंने क्या कर दिया, ये लिख लिया, लिख दिया और आई पोस्टेड, उन्होंने she posted what the letter, forgot and forgot about it also. Okay, this was the letter and she wrote and she even, uh, what mail that one. Less than 10 days later दोस्तों फिर क्या हुआ देखिए, I received means Sudha Murthy received a telegram stating that she had to appear for an interview at Telco's Pune facility at the company's expense. अभी देखिए ये है एक, यहाँ पे हम रिस्पॉन्सिबिलिटी देखते हैं कंपनी की। कंपनी ने क्या किया, उनके लेटर को आंसर दिया। देखिए इतनी बड़ी कंपनी, अगर उन्होंने वो चाहते तो वो लेटर बाजू में डाल दे सकते थे, लेकिन कंपनी जो थी उन्होंने वेल नोन कंपनी थी, उन्होंने क्या किया, उनको एक टेलीग्राम भेजा और आपको आके टेलको के पुणे फैसिलिटी सेंटर पे आके आपको क्या करना है, इंटरव्यू देना है, और वो आपका आने जाने का खर्चा कौन करने वाली है, company. This is called what the contribution. और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एक प्रकार से जो इंटरेक्शन होता है वो क्या होना चाहिए और किस प्रकार से। अभी यहाँ पे Sudha Murthy जी का क्या है यहाँ पे देखिए, तो उन्होंने अभी अब उन्हें याद आ गए, okay I wrote the telegram. यहाँ पे उन्होंने कहा था कि वो भूल गई थी, लेकिन अब उन्हें याद आ गया कि उन्होंने क्या क्या लिखा है। My hostel mates told me, अभी यहाँ पे दोस्त लोग जो थे उनके हॉस्टल मेट्स थे, वो उन्होंने चालू कर दिया, अरे this is the very good opportunity to go to Pune and free of cost, no need to pay a money.
No need to pay a penny for that and you have to just go and appear. और ठीक है, आप अगर इंटरव्यू देना है जाके आओ, लेकिन क्या करो हमारे लिए, buy them of the famous Pune saris for cheap. जो सस्ती पुणे की जो साड़ीज है वो लेके आना हमारे लिए। देखिए ये इनके Sudha Murthy जी के दिमाग में और क्या था, टेंशन था कि अरे I got the letter, I have to appear for the interview. और यहाँ पे ये जो बाकी दोस्त थे वो कह रहे कि आप पूना में जाओ, फ्री ऑफ कॉस्ट आपका ट्रैवलिंग होने वाला है, हमारे लिए साड़ीज लेके आओ। और उन्होंने क्या किया, थर्टी रुपीज़ जो है every one who wanted sari, उन्होंने थर्टी थर्टी रुपीज़ Sudha Murthy जी के पास दे दिए। ओके, आप जब जाने वाले तब हमारे लिए साड़ीज लेके आओ। When I look back I feel like laughing at the reasons for my going. और उनको हंसी आ रही थी अब कि अरे मैं जब जा रही हूँ तो मेरा काम क्या है और ये बाकी लोग कह रहे हैं कि जाके हमारे लिए साड़ीज लेके आओ। But back then they seem good enough to make the trip. Okay, अभी ये था, this is the funny part regarding this one. लेकिन आप उसके बाद में Sudha Murthy जी ने बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे दिखा, दिखाया दोस्तों, लिखा है कि अभी क्या है देखो, ठीक है, उन्होंने को लेटर आ गया, सब हो गया। It was my first visit to Pune, उनका पहला विजिट था वो पुणे के लिए। एंड जब वो उन्होंने विजिट किया and she is saying that I fell in love with the city, बहुत ही अच्छी उनको सिटी लगी। To this day it remains dear to me, और बहुत ही मेरे, अ, एक सबसे अच्छी ऐसी सिटी उनके लाइफ में से एक है पुणे, अ, Sudha Murthy जी के लाइफ में। और उन्होंने यहाँ कहा कि I feel as much as home in Pune, और मेरे घर जैसा यहाँ पे लगा। और उनका घर था कौन सा दोस्तों, उनका होम टाउन था हुबली, और माय होम टाउन यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया है। The place change my life in so many ways. अभी यहाँ पे दोनों प्लेसेस जो है वो पुणे है और हुबली है, दोनों ने भी क्या किया है उनके लाइफ में बहुत सारे चेंजेस लाए दोस्तों। और जैसे कि उन्हें कहा गया था एज डायरेक्टेड, Sudha Murthy जी टेलको के पिंपरी ऑफिस में इंटरव्यू के लिए वहाँ पे गई। एंड उनके वो पैनल में टोटल छः लोग थे। And then she realize that it is was a serious business, yes, and everybody was serious in that panel. और समबडी से समबडी किसी ने तो भी कह दिया कि this is the girl who wrote to JRD. देखिए अभी Sudha Murthy जी को वहाँ पे जाने के बाद किसी ने अचानक से कह दिया कि यही लड़की है जिन्होंने क्या किया है, JRD को लेटर लिखा है। And I heard somebody whisper as soon as I enter the room, और उन्होंने यहाँ पे दिया कि but by then I knew for sure that I would not get the job. उन्हें पता था कि ये जॉब मुझे मिलने ही नहीं वाला, क्योंकि ये पूरी जो फील्डिंग इन्होंने लगाई है ये किस लिए है, जो मैंने लेटर लिखा है इसलिए। And that realization abolished fear, all fears from my mind. और ये जो था उनको पता था मुझे जॉब मिलने ही नहीं वाला, क्योंकि यहाँ पे अलग ही है कुछ, और मुझे सिर्फ बुलाया गया है इंटरव्यू के लिए, तो उनको वो, वो डर था वो चला गया।
और she was cool, she was so much cool, वो बहुत शांत रह गई इंटरव्यू के समय। एंड जब इंटरव्यू चालू था, अभी यहाँ पे देखिए उनका एक्सपीरियंस क्या है, उन्होंने तो वो एटमॉस्फेयर वहाँ का जज किया क्या चालू है। Even before the interview started I reckon the panel was biased. तो उन्हें समझ में आ गया कि ये जो पैनल है वो ये बायस्ड है। सो, उन्हें वैसा, this was the perspective of Sudha Murthy. हमें यहाँ पे समझ के लेना, आगे यहाँ का एक्सप्लेनेशन उन्होंने दिया है इस पर्टिकुलर एक्सपीरियंस का। तो उन्होंने रादर इम्पोलाइटली उन्होंने वहाँ पे कह दिया, उन्हें पता चला कि ये बायस्ड है, उनका ये पर्सपेक्टिव था Sudha Murthy जी का, और उन्होंने कह दिया I hope this is only a technical interview. देखिए कि यहाँ पे कोई भी अलग सवाल नहीं पूछा जाएगा, और उन्होंने कहा कि ये टेक्निकल इंटरव्यू है खाली। और they were taken aback by my rudeness, और जो उनका एग्रेसिव रूडनेस था Sudha Murthy जी का, जिस प्रकार से उन्होंने बात की थी, ये this was not good actually and even today I am ashamed about my attitude. देखिए Sudha Murthy जी खुद एक्सेप्ट कर रही हैं, यहाँ पे सेंटेंस में हमें समझ में आता है कि मुझे आज भी बुरा लगता है मेरे एटीट्यूड की वजह से कि मैंने वहाँ पे उनको रिप्लाई दिया था I hope this is only a technical interview. And this is what दोस्तों हमें यहाँ पे समझ पे आता है कि किस प्रकार से Sudha Murthy जी का जो लीडरशिप क्वालिटी है, उनका पोलाइट नेचर है, हमें इस पर, पर्टिकुलर सेंटेंस में से समझ में आता है। दोस्तों आगे देखते हैं क्या दिया है। The panel asked me technical questions and I answered all of them. जितने क्वेश्चंस पैनल ने मुझे टेक्निकल क्वेश्चंस पूछे, मैंने पूरे क्वेश्चंस के आंसर दिए। और सबसे बाद में एक क्वेश्चन आया, Then an elderly gentleman with an affectionate voice told me, do you know why we say lady candidates need not apply? आपको पता है कि हमने लेडी कैंडिडेट्स को क्यों नहीं अप्लाई करने के लिए कहा है हमने? अभी आगे पॉइंट पे तो उन्होंने कहा the reason is that we have never employed any ladies on the shop floor. हमें अभी तक शॉप फ्लोर पे कोई भी लेडीज को एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉय नहीं एम्प्लॉय एम्प्लॉय करके उनको रिक्रूट नहीं किया है। क्यों नहीं किया है? तो एक तो ये this is not a coed college, ये कोएड कॉलेज नहीं है, एक फैक्ट्री है, एक कंपनी है। तो हमने इसलिए यहाँ पे जो है उन्होंने एक इंटरव्यू के दरमियान ये स्टार्ट किया। सब जब टेक्निकल क्वेश्चंस पूछने के बाद एक जेंटल एल्डरली जेंटलमैन ने ये पूछा कि हमने क्यों नहीं किया है, तो उनका एक्सप्लेनेशन उन्होंने यहाँ पे दिया है दोस्तों। जैसे कि ये कंपनी है, this is not a coed college, और इसलिए हम what we do here when it comes to academics, अगर एकेडमिक्स है you are a first ranker throughout, yes you are the first ranker throughout, Sudha Murthy ji से कहा। We appreciate that, yes we uh, we appreciate your academics and your knowledge and everything, लेकिन but people like you should work in research laboratories. तो आप जैसे लोगों ने रिसर्च लेबोरेटरीज में काम करना चाहिए, ना कि शॉप फ्लोर पे, ऐसा वो जेंटलमैन ने कहा।
और यहाँ पे दिया है दोस्तों, ऐसा उनका इंटरव्यू है। उसके बाद में यहाँ पे the most important, I was young girl from small town. ये कौन कह रहा है? Sudha Murthy जी ने कहा कि मैं एक स्मॉल टाउन से एक यंग, एक यंग गर्ल हूँ, जो हुबली नाम का उनका जो प्लेस था। My world had been limited place. उन्होंने कहा कि वो उनका वो सोच रही कि it was the limited place. I did not know the ways of large corporate houses and there are difficulties, so I answered. तो उन्हें वो पता ही नहीं था Sudha Murthy जी को कि ये कॉर्पोरेट हाउसेस के क्या डिफिकल्टीज है, क्या रिस्ट्रिक्शंस है, क्या प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। तो उन्होंने तब कह दिया, but you must start somewhere, otherwise no woman will ever be able to work in your factories. उन्होंने कह दिया ठीक है ये सब, लेकिन कहीं तो भी आपने स्टार्ट करना होगा कि वुमन को रिक्रूट करना होगा। देखिए उनका कॉन्फिडेंस लेवल देखिए। ठीक है, उन्होंने इंटरव्यू के लिए उनको बुलाया गया, फिर भी Sudha Murthy जो थी वो फर्म थी अपने जो विचारों पे। और यहाँ पे उन्होंने कहा जो जेंडर बायस था उन्हें लगा वो एक्चुअली कंपनी की पॉलिसी क्यों ऐसी थी, वो कंपनी ने उनको एक्सप्लेन की थी वहाँ पे इंटरव्यू के टाइम में। और still she is saying that but you must start somewhere, आपने कहीं तो भी ये स्टार्ट करना है। तो finally after a long interview, एक लॉन्ग इंटरव्यू होने के बाद और उन्हें कहा गया you are successful, और she cleared that particular interview. देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमें समझ में आता है nobody was biased from that panel also. So that was, that could be the misunderstanding of Sudha Murthy. Later she is going to accept that one also. Or so this was what the future had in store for me. Never had I thought I would take up a job in Pune. और Sudha Murthy जी कहती है मैंने सोचा ही नहीं था कि मुझे पुणे में जॉब मिलेगा। And that city change my life. उनका कंप्लीट लाइफ ये सिटी ने चेंज कर दिया। कैसे चेंज किया यहाँ पे देखिए, उन्होंने एक पर्सनल लाइफ के बारे में यहाँ पे कमेंट किया है। I met a shy young man from Karnataka there. We became good friends and we got married. And who was that person? Narayan Murthy. दोस्तों यहाँ से उनके लाइफ का टर्न चेंज हो गया, पूरा लाइफ चेंज हो गया, ऐसा उन्होंने कहा है। तो आगे देखते हैं उनके, उसके बाद में उनकी मुलाकात हो गई किससे, नारायण मूर्ति से। उन्होंने कहा है a shy young man from Karnataka, they became good friends and they got married. अभी यहाँ तक तो ठीक था, अभी आगे क्या है दोस्तों, उन्होंने क्या दिया है देखिए। The most important part is given over here. It was only after joining Telco that I realized who JRD was. तब उन्हें समझ में आया जब उन्होंने टेलको ज्वाइन किया। JRD कौन थे? Uncrowned king of Indian industry.
एक किंग थे जो इंडियन इंडस्ट्री के सबसे बड़े कंट्रीब्यूटर थे। Now and now I was scared, but I did not get to meet him till I was transferred to Bombay. अभी उनको डर लगता था कभी कभी, अरे बाबा रे इतना बड़ा जो इनका जो हम कह सकते हैं एम्पायर है इंडियन इंडस्ट्री में, उनका जो कंट्रीब्यूशन है ऑल ओवर द वर्ल्ड है, तो जब थोड़ा तो डर लग, क्योंकि Sudha Murthy was what just the employ over there, और उनकी जे आर डी से कभी मुलाकात नहीं हुई। कब तक? जब उनका ट्रांसफ़र हुआ ना बॉम्बे में, तब उनकी वहाँ पे जे आर डी के साथ इंटरेक्शन हुआ, कम्युनिकेशन हुआ, वो आगे उन्होंने दिया है। जैसे कि one day I had to show some reports, एक सम रिपोर्ट्स जो रिपोर्ट्स थे वो मिस्टर मुलगांवकर जो थे, जो चेयरमैन थे टेलको के, तब उनको दिखाने के लिए वो गई थी। एंड उन्हें एस एम सब कहते थे, मिस्टर सुमन मुलगांवकर को एस एम कहते थे सब ऑफिस में। एंड जब वो बॉम्बे हाउस जो है, दो जो टाटा हेडक्वार्टर्स है, वहाँ पे Sudha Murthy जी गई थी। When suddenly JRD walked in, और उसी समय जे आर डी वहाँ से जहाँ वहाँ पे आ गए। And that was the first time Sudha Murthy ji ने Appro JRD जो थे, जे आर डी को देखा था। उन्होंने फर्स्ट टाइम जे आर डी को उस ऑफिस में देखा था, बॉम्बे हाउस में। अभी दोस्तों ये जो टाइटल है हमें यहाँ पे समझ में आता है, एप्रो मतलब क्या होता है। एप्रो, एप्रो मीन्स आर, ये आपको यहाँ पे समझ के लेना है दोस्तों। एप्रो मीन्स व्हाट? आर, हमारे। तो इन गुजराती में एप्रो कहते हैं। That was the affectionate term by which people at Bombay House called him. एक एक कंसर्न था, एक अफेक्शनेट था, अफेक्शनेट अफेक्शन था, उसकी वजह से लोग उन्हें एप्रो कहते थे। एप्रो मतलब आर, Appro JRD. दोस्तों यहाँ पे आपका टाइटल भी क्लियर हुआ। अभी यहाँ पे हमें समझ में आता है कि Sudha Murthy जी ने उनके खुद के एक्सपीरियंसेस बोले हैं, और जैसे कि उनकी कंप जैसे कि उनका स्टार्ट कैसे हुआ कंपनी में, उनका एजुकेशन का हुआ था, उसके बाद में ये स्टोरी कंप्लीट हमें समझ के लेना है। लास्ट में I will summarise in short also. तो देखते हैं आगे क्या हुआ था दोस्तों। I was feeling very nervous. अभी वो नर्वस फील कर रही थी। She was feeling nervous remembering my post card episode. और उन्हें तब जब वो बॉम्बे हाउस में जे आर डी टाटा के सामने थे, तब उन्हें याद आ गया वो पोस्ट का पोस्ट कार्ड का एपिसोड। अरे मैंने पोस्ट कार्ड लिखा था एंड एस एम इंट्रोड्यूस्ड। और उसके ऊपर देखिएगी मुलगांवकर जी ने क्या किया, उनको Sudha Murthy जी को इंट्रोड्यूस करवा दिया जे आर डी टाटा जी से। कैसे कि जय, और that is what his close associates called him Jay, उनको जे आर डी टाटा को जय कहते थे। और this young woman is an engineer. देखिए एस एम ने क्या कहा, this is this is an engineer that and that too a post graduate. She is the first woman to work on the telco shop floor. JRD looked at me. देखिए first woman, she was the first woman who started working with what, telco shop floor. Really creditable है दोस्तों। यहाँ पे Sudha Murthy जी का कार्य भी हमें समझ में आता है कि उनका जो कॉन्फिडेंस लेवल था वो बहुत अच्छा था और उन्होंने वहाँ पे इंट्रोडक्शन में ही कह दिया था एस एम ने कि she is the first, she is the first woman to work on the telco shop floor. I was praying he would not ask me any questions about my interview. उनके Sudha Murthy जी के दिमाग में वही था, उनके दिमाग में वही डर था, उन JRD Tata should not ask anything about what the interview or the postcard that preceded it and the, about that postcard also. Thankfully he did not, and uh, JRD Tata ने वैसे कुछ भी नहीं पूछा। Instead he remarked, it is nice that girls are getting into engineering in our country. By the way, what is your name? उन्होंने पूछा कि अच्छा है, ठीक है, बहुत अच्छा है कि इंजीनियरिंग फील्ड में हमारे देश की लड़कियां आगे आ रही है और दिस इज रियली गुड, लेकिन what is your name? When I join Telco I was Sudha Kulkarni sir, I replied. और Sudha Murthy जी ने कहा कि मैंने जब टेलको ज्वाइन की थी मैं सुधा कुलकर्णी थी and now I am Sudha Murthy, because उनके, अ, उनके मैरिज के बाद में का उन्होंने नाम यहाँ पे बताया, that is Sudha Murthy, जैसे कि उनके हस्बैंड का नाम है नारायण मूर्ति। और उन्होंने ही smile that kindly smile and started a discussion with S M. As for me almost ran out of the room. और उन्होंने एक स्माइल दिया और जे आर डी टाटा ने एस एम के साथ जो थे मुलगांवकर जी के साथ उनका डिस्कशन स्टार्ट किया और उसी समय Sudha Murthy जी वहाँ से निकल गई, क्योंकि उनके दिमाग में दो चीज़ें थी, एक थी इंटरव्यू और सेकंड था क्या, वो जो पोस्ट कार्ड। दोस्तों इन इस प्रकार से उनका भी इंटरेक्शन हुआ है जे आर डी टाटा के साथ। आगे देखते हैं क्या है उनके experiences. These are the real life experiences dear students and you need to understand this. तो यहाँ पे दिया है अभी, after that, after that I use to see JRD on and off. उसके बाद में उनको जे आर डी से उनकी, अ, कभी-कभी वो देखती थी उनको और मुलाकात होती थी। And he was the Tata group chairman and I was merely an engineer. उनको ये भी पता था कि she was just the, just an engineer in his company and he was the, uh, chairman of the Tata group. There was nothing that we had in common. They did not have anything common and I was in awe of him. And that was some kind of, you can say, वो, uh, जो उनको डर लगता था उनका इसी वजह से लगता था। यहाँ पे हमें समझ के लेना है एक बॉस और एक एम्प्लॉय का जो एक, um, you can say what, एक रिलेशन रहता है वो यहाँ पे हमें दिखाई देता है। वन डे वहाँ पे एक अभी उन्होंने एक्सपीरियंस वहाँ पे बोला है, देखिए क्या एक्सपीरियंस है। One day I was waiting for Murthy, Sudha Murthy ji जो है उनके हस्बैंड के लिए वहाँ पे वेट कर रही थी, my husband, और वो उन्हें पिकअप करने के लिए आने वाले थे। और surprisingly what happen, Sudha Murthy ji ने उनके बाजू में कौन खड़े थे, JRD standing next to me, JRD Tata उनके बाजू में खड़े थे। I did not know how to react, उन्हें समझ भी नहीं आया कैसे रिएक्ट करेंगे अभी। And yet again I started worrying, और तभी Sudha Murthy जी के दिमाग में एक ही था, अबाउट what, post card. वो वही सोच रहे थे, अरे बाप रे, I wrote the post card and JRD Tata is next to me. And then उन्हें पता चला JRD had forgotten about it, और JRD जो थे टाटा जी वो भूल चुके थे उस बारे में। It must have been a small incident for him but not so for me. उन्हें Sudha Murthy जी कहती है कि वो जो इंसिडेंट था पोस्ट कार्ड का, it was a trivial one, एक बहुत ही छोटा इशू है JRD टाटा के लिए, लेकिन मेरे लिए it was the big one. And young lady why are you here, और JRD टाटा ने उन्हें पूछा, young lady why are you here, आप यहाँ पे क्या कर रही हो? और उन्होंने कहा, और he also said that office time is over. I said sir I am waiting for my husband to come and pick me up. और उन्होंने कहा कि my husband is coming, मेरे हस्बैंड यहाँ पे आने वाले हैं, उनके साथ मुझे जाना है। और JRD said that it is getting dark and there is no one in the corridor, but it is getting dark, और कॉरिडोर में भी कोई नहीं है, पैसेज में भी कोई नहीं है। So I will wait with you till your husband comes, और so I will wait over here. I was quite used to waiting for Murthy, but having JRD waiting alongside made me extremely uncomfortable. उन्होंने कहा कि JRD जी ने कहा कि ओके आपके हस्बैंड आने तक मैं आपके साथ यहाँ पे वेट करता हूँ, क्योंकि वहाँ पे डार्क था और कॉरिडोर में कोई भी नहीं था। एंड तब उन्हें लगा अनकंफर्टेबल फील हुआ कि क्यों फील हुआ उन्हें अनकंफर्टेबल, क्योंकि एक कंपनी का जो बॉस है, चेयरमैन है, waiting, you can say what, staying with normal employee, ये जो कनेक्शन था ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पे हमें समझ में लेना चाहिए कि किस प्रकार से JRD टाटा का नेचर था और किस प्रकार से वो अफेक्शनेट थे उनके एम्प्लॉयज़ के बारे में भी और कैसा सोचते थे, यहाँ पे हमें समझ में आता है। लेकिन ये जो इंसिडेंट था थोड़ा नर्वस हो चुकी थी Sudha Murthy जी, क्योंकि कंपनी का जो ओनर है वही उनके साथ यहाँ पे वेट कर रहे थे। I was nervous, out of the corner of my eye I looked at him, और मैंने JRD की तरफ देखा, ऐसा उन्होंने कहा है। And he wore a simple white pant and shirt, उन्होंने simple white pants and shirt पहना था। And he was old <clears throat> yet his face was glowing and there was not any air of superiority about him. देखिए यहाँ पे Sudha Murthy जी ने क्या ऑब्जर्व किया कि उनके दिमाग में जो था जेआरडी टाटा के, देखिए ना पोस्ट कार्ड लिखने से पहले क्या था उनके दिमाग में, इनजस्टिस, हेल्पलेसनेस, ये चीज़ें थी। लेकिन अभी उनका जो एक्सपीरियंस था कि एक कंपनी का owner waiting for, uh, waiting with, uh, his employ, और ये जो है this connection is very important. ये दिखाता है हमें क्या, फेलो फीलिंग्स। और I was thinking look at this person, और Sudha Murthy जी सोच रही थी कि ये जो चेयरमैन है कंपनी का, a well known respected man in our country and he is waiting for the sake of an ordinary employee. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन how to take care of your employees also, this is very important and this can be the message for all the employers also. तो यहाँ पे हमें समझ के लेना है। Then I saw Murthy and I rushed out, और वहाँ पे नारायण मूर्ति आ गए, तब वहाँ से निकल चुकी थी Sudha Murthy. And J R D call and said, J R D ने मुझे बुलाया और कहा, young lady tell your husband never to make his wife wait again. देखिए this is called the concern. उन्होंने कहा कि आपके हस्बैंड को बोलिए कि आपके वाइफ को कभी भी वेट करने के लिए, अ, फिर से ना क-, वैसे ना कीजिए। तो दिस वाज द कंसर्न. अभी ये एक एक्सपीरियंस था। उसके बाद में ये टोटल एक्सपीरियंसेस उन्होंने यहाँ पे, अ, डिस्कस किए हैं। अभी द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक्सपीरियंस यहाँ पे क्या दिया है देखिए। इन 1982, अभी 1982 में क्या हो गया था, I had to mean Sudha Murthy को रिजाइन करना था फ्रॉम टेलको। अभी क्यों, I was reluctant and she was reluctant to go there, she was not what she did not want to go there, but she did not have any choice, उन्हें वो जॉब छोड़ना ही था। तो वो क्या हो गया, उन्होंने शी केम वो to Bombay house after wrapping up her financial settlement and then she saw वो देयर जेआरडी कमिंग अप. जब उन रेजिग्नेशन के लिए गई थी वहाँ पे, तब जेआरडी वहाँ पे आ गए और he was absorbed in thought and JRD Tata was thinking about something else and actually Sudha Murthy wanted to say goodbye to him, so she stopped there, but he saw me and paused. Gently he said, और वहाँ पे उन्होंने कह दिया जेआरडी टाटा ने, so what are you doing Mrs Kulkarni? That was the way he always addressed me. और इस प्रकार से वो हमेशा Sudha Murthy जी को बुलाते थे, मिसेस कुलकर्णी क्या चालू है आपका, क्या कर रहे हो आप? Sir I am leaving Telco. और डायरेक्टली Sudha Murthy ने बोल दिया कि I am leaving Telco. Then JRD asked where are you going then? Sir Pune.
Pune sir, what is that? My husband is starting a company called Infosys and I'm shifting to Pune. Oh, and what you will do when you are successful? देखिए दोस्तों, यहाँ पे उन्होंने क्या क्वेश्चन पूछा है। Very very nice, this is very nice, you are going to start a company. उन्होंने डायरेक्ट आउटपुट की बात यहाँ पे की। What you will do when you are successful, जब आप सक्सेसफुल होंगे तो आप क्या करोगे? Sir, I don't know whether we will be successful. Excuse me. उन्होंने Sudha Murthy जी, Sudha Murthy जी ने यहाँ पे कह दिया कि I don't know whether we will be successful और नॉट, हम सक्सेसफुल होने वाले हैं कि नहीं हमें पता नहीं है। इमीडिएटली वहाँ पे एक एडवाइस, अ, जेआरडी ने दिया, नेवर स्टार्ट विद डिफिडेंस। कभी भी डिफिडेंस में कोई भी चीज़ मत स्टार्ट करो, यू शुड बी कॉन्फिडेंट, ऐसा उन्होंने कह दिया। Always start with confidence and when you are uh, successful you must give back to society. Society gives us so much, we must, uh, reciprocate. I wish you all the best. देखिए उन्होंने कहा नहीं कि आप ठहरिए, do not leave my company. He did not say anything. He said what, what will you do after success? और उन्होंने एक एडवाइस दिया, never start anything with diffidence, you must be confident. और जब आप सक्सेसफुल होने जा रहे हो आपको सोसाइटी को कुछ ना देना है, because society is giving too much to us and हमारा ये फ़र्ज़ है, हमारा ये काम है कि हमने भी सोसाइटी के लिए कुछ करना चाहिए। तो दोस्तों इस प्रकार से, अ, उनका इंटरेक्शन हुआ। Then JRD continued walking up the stairs और जेआरडी वहाँ से चले गए। Uh, I stood there for what seemed like a millennium, and that was the last time I saw him alive, and that was the last time Sudha Murthy saw a JRD Tata last time. So दोस्तों इस प्रकार से हमने वहाँ पे उनके एक्सपीरियंसेस हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। उसके बाद में many years later, many years later क्या हुआ, Sudha Murthy met Ratan Tata in the same office, Bombay office, occupying the chair of JRD once did. JRD की जगह पे अभी यहाँ पे जो, अ, थे वो थे रतन टाटा जी, और उनके जो थे, I told him of my, uh, many sweet memories of working with Telco. और, अ, Sudha Murthy जी ने रतन टाटा जी के साथ ये डिस्कस किया कि उनकी मेमोरीज क्या है वर्किंग विद टेलको। और उसके बाद में उन्होंने रतन टाटा जी ने भी देखो क्या लिखा था Sudha Murthy जी को, it was nice listening about Jay from you, the sad part is that he is not alive to see you today. बहुत अच्छा लगा आपने जे के बारे में बहुत अच्छी मेमोरीज हमें बताई है, लेकिन the most important sad part क्या है, दुख की, दुख की बात यह है कि आज आपका जो प्रोग्रेस है, आप जहाँ पे आप लोग खड़े हो इन्फोसिस को लेके, वो देखने के लिए he is not alive. So this is called the concern. देखिए ऐसे वैसे तो कहा गया तो She was the ex employee, right? तो still they have some kind of concern with their employees. और रतन टाटा जी के साथ उन्होंने जब इन्फोसिस सक्सेसफुल हुआ तब वो जो इंटरेक्शन हुआ था तब उन्होंने कहा था कि how she worked with Telco and that. I consider, Sudha Murthy ji यहाँ पे कहती है कि मैं जेआरडी को एक great man, JRD a great man because of what, despite being an extremely busy person he valued one postcard written by a young girl seeking justice. देखिए यहाँ पे है ये impact, influence of JRD on the life of Sudha Murthy. जो पोस्ट कार्ड था एक यंग गर्ल ने लिखा था जस्टिस के लिए, and that was the you can say what एक कॉमन थी Sudha Murthy जी, तब ये लिखा था और उन्होंने रिप्लाई किया था। He must have received thousands of letters every day, उन्हें बहुत सारे लेटर्स आते थे जेआरडी टाटा जी को, लेकिन he could have thrown mine away, मेरा जो लेटर था वो फेंक दे सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। He respected the intentions of that unknown girl who had neither influence nor money and gave her an opportunity to in his company. और उन्होंने Sudha Murthy जी को क्या किया, उनके कंपनी में एक प्रकार से एम्प्लॉय की, उनको रिक्रूट किया। और यहाँ पे समझ में आता है this is called the contribution to the society without knowing the girl, and just he replied to that postcard and she was asked to come for the interview at Pune office. तो इस प्रकार से दोस्तों उन्होंने कहा है। तो आगे देखते अभी उनका यहाँ पे उन्होंने क्या दिया है। The most important part is still left, and what is that? He could have thrown mine away, but he did not do that. He respected the intentions of that unknown girl. Already I told you that one. And this one, the most important, this one underlined, he did not merely give her a job, he changed her life and mindset forever. ये important है दोस्तों। तो JRD टाटा ने उन्हें खाली जॉब नहीं दिया, तो entire mindset of Sudha Murthy was changed because of JRD and behavior of JRD and the contribution of JRD to the society also. तो उन्होंने यहाँ, यहाँ पे क्या दिया है, close to 50% of the students in today's engineering colleges are girls. अगर आज हम देखते हैं तो 50% जो है गर्ल्स है इंजीनियरिंग में। And there are women on the shop floor in many industry segment. और बहुत सारे ऐसे इंडस्ट्रीज में है जहाँ पे वीमेन काम करती है on the shop floors also. It is difficult but they are working there. I see the changes. और Sudha Murthy जी कहती है कि अभी ये चेंजेस मैंने देखे हैं, एंड इवन आई जब मैं ये चेंजेस देखती हूँ I think of JRD. If at all time stops and ask me and me what I want from life, I would say I wish JRD were alive today to see how the company we started has grown, means Infosys, He would have enjoyed it wholeheartedly. तो उन्हें लगता है कि अगर आज JRD जिंदा होते तो आज वो देख पाते कि हमारी जो कंपनी इन्फोसिस किस प्रकार से उनके, अ, कंपनी की ग्रोथ हुई है। दोस्तों इस प्रकार से उनका ये जो है, अ, this is what the wish of Sudha Murthy ji. My love and respect for House of Tatas remain undiminished by the passage of time. कभी भी ये कम नहीं हो सकता। I always looked up to JRD. I saw him as a role model. और रोल मॉडल है, अ, Sudha Murthy जी के JRD for his simplicity, his generosity, his kindness and the care he took of his employees. Those blue eyes always reminded me of the sky. They had the same vastness of munificence means kindness. और ये यहाँ पे उन्होंने कहा है कि इस प्रकार से Sudha Murthy जी ने यहाँ पे एंटायर एक्सपीरियंसेस उनके यहाँ पे हमें बताए हैं और इस प्रकार से हमें समझ में आता है कि JRD टाटा ने किस प्रकार से, अ, Sudha Murthy जी का जो लाइफ है, माइंडसेट है, वो कंप्लीट कैसे, कंप्लीटली कैसे चेंज किया है। और यहाँ पे दिया है दोस्तों, Sudha Murthy is the chairperson of Infosys Foundation. She is involved in a number of social development initiatives and is also a widely published writer. दोस्तों यहाँ पे ख़त्म नहीं हुआ है, अभी हमने यहाँ पे किया है। तो लास्ट में देखिए आपको JRD टाटा जो है उनका मैंने यहाँ पे, अ, आपको फ़ोटो और उनकी शॉर्ट में इंफॉर्मेशन मैंने यहाँ पे दी है दोस्तों। तो जो दो फोटोज़ थे, एक थे उसमें से किनका, अ, Jehangir Ratanji Dadabhoy Tata. He was born in 1904 and died in 1993, and he was an Indian aviator, then entrepreneur, chairman of Tata Group and the shareholder of Tata Sons. Born into Tata family of India, he was the son of noted businessman Ratanji Dadabhoy Tata and his wife Suzanne Brierley. और दूसरा जो फोटो था वो था जमशेदजी टाटा जी का। Uh, he was born in 1839 and died in 1904, uh, and he was an Indian pioneer industrialist who founded the Tata Group, India's biggest conglomerate company. He founded what would later become the Tata Group of Companies, and he was Tata is regarded as the legendary father of Indian industries, end of Indian industries. So इस प्रकार से दोस्तों हमने यहाँ पे जो डिस्कशन किया है आज वो है Appro JRD इस टाइटल के बारे में जो लिखा गया है Sudha Murthy जी के, सुधा जो लिखा है Sudha Murthy जी ने।
इस प्रकार से आर्टिकल ने में हमने लिखा, वो हमने देखा कि Sudha Murthy जी ने किस प्रकार से वो जो पोस्ट कार्ड JRD को लिखा, how she was interviewed and she got the job even in that company. Then उनका जो जर्नी था हुबली, उनका जो होम टाउन था टू पुणे, उन्होंने यहाँ पे हमें डिस्कस किया है। एट द सेम टाइम उन्होंने यहाँ पे जो एक्सपीरियंस है उनका, जो उनका जो एक्सपीरियंस है रिलेटेड टू लिविंग टाटा, जब उन्होंने टाटा इंडस्ट्रीज छोड़ी थी to start what Infosys with with her husband Narayan Murthy. इस प्रकार से ये जो एंटायर आर्टिकल है दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है और हमें यहाँ पे समझ में आता है किस प्रकार से जो Sudha Murthy जी का जो लाइफ है it was shaped and it was influenced by JRD Tata a lot. Thank you, thank you so much. I request you all to subscribe my channel, like and share, and also if you have any queries, uh, you can put that one in the comment box or you can text me on my WhatsApp number. Also please uh, press the bell icon to get the upcoming uh, notifications of the videos. Thank you, thank you so much.